शॉटगन यानी कि बिहारी बाबू के एक ट्वीट से Bihar की जो राजनीति थी वो तेज हो गई थी। अटकलों के बाजार में ये चर्चाएं शुरू हो गई कि क्या शॉटगन वापस से कमल थामने वाले हैं, क्या वो हाथ का साथ छोड़ रहे हैं। बात की जाए तो Shatrughan Sinha ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि अपने दुख से दुखी, दूसरों के दुख से दुखी और दूसरों के सुख से दुखी, और कुछ ऐसे लोग भी हैं जो बिना मतलब के narendra modi से दुखी। जिसके बाद कई तरीके के जो चर्चाएं थी वो तेज हो गई कि क्या घर वापसी करने के लिए तैयार हैं Shatrughan Sinha. 2019 के लोकसभा चुनाव में Shatrughan Sinha ने congress के टिकट से पटना साहिब से चुनाव लड़ा और रविशंकर प्रसाद जो कि भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार थे और मौजूदा समय में केंद्रीय मंत्री हैं, उनके सामने Shatrughan Sinha को करारी शिकस्त मिली। हालांकि Shatrughan Sinha अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में मंत्री रहे हैं और कल जब उन्होंने ट्वीट किया तो कई तरीके की जो चर्चाएं थी वो शुरू हो गई थी। इन तमाम अटकलों पर अब खुद शॉटगन ने बयान जारी किया है। Shatrughan Sinha ने कहा है कि हर रविवार को वो मनोरंजन के लिए ट्वीट किया करते हैं। ऐसे में रविवार के दिन उन्होंने ये ट्वीट किया। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि ये मजाकिया अंदाज में प्रधानमंत्री narendra modi के ऊपर तंज था। बात की जाए तो Bihar के सियासत में जिस तरीके से Shatrughan Sinha ने एनडीए में रहते हुए प्रधानमंत्री narendra modi के नैतिकता पर सवाल खड़े किए थे, उसके बाद कल जब उन्होंने ये ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि खामखा लोग प्रधानमंत्री narendra modi से नाराज़ हो जाते हैं, उसके बाद ये कहा जाने लगा कि Shatrughan Sinha शायद अब congress का हाथ छोड़कर कमल खिलाने में लग जाएंगे। लेकिन Shatrughan Sinha ने खुद इस बात की जानकारी दी कि जो ट्वीट उन्होंने किया था वो एक व्यंग के तौर पर प्रधानमंत्री के लिए था। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि हर रविवार को वो इस तरीके की ट्वीट करते हैं ताकि मनोरंजन हो सके। उन्होंने साफ तौर पर यह बात भी कही कि जब भी कोई इस तरीके की ट्वीट वो करे तो आप समझ जाइए कि वो मनोरंजन के लिए था। Shatrughan Sinha ने साफ तौर पर कहा कि ये प्रधानमंत्री narendra modi के समर्थन में नहीं था, बल्कि उन पर व्यंग के तौर पर मैंने लिखा था। बहरहाल अब देखना दिलचस्प होगा कि जहां Shatrughan Sinha के इस ट्वीट के बाद चर्चाएं तेज थी कि Shatrughan Sinha congress को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में आने की तैयारी में लगे हुए हैं, वहीं दूसरी तरफ अब जब Shatrughan Sinha ने साफ तौर पर तमाम अटकलों पर ब्रेक लगाते हुए अपनी राय स्पष्ट तौर पर रखी है, तो इस व्यंग पर किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी और ख़ास तौर पर एनडीए के सहयोगी दल टिप्पणी करते हैं। आप बने रहे First Bihar Jharkhand के साथ, खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा।